मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ क्यों नहीं पीना जी अर ठेंडा पानी होता क्या है पहले तो ठेंडा पानी समझो आयर वेज में ये कहा लिया कि जिस पानी का तापमान 27 डिगरी से कम हो वो पानी ठेंडा है अब 27 डिगरी से कम पानी कौन सा होता है ये जो रेफ्रिजरेटर में पानी रखा होता है ना ये चार-पांच डिगरी सेंटीग्रेट का है अब बरफ में लाया हुआ पानी है वो करीब करीब धाई 3 डिगरी सेंटीग्रेट का है तो ये ठेंडा पानी है बरफ में मिला के या रेफ्रिजरेटर में रखे तो फ्रीज का पानी नहीं पीना बरफ का नहीं पीना क्यों नहीं पीना ठेंडा पानी क्यों तो तकलीश क्य होगी आपका पेट गरम है कि ठंदा गरम ठंडा किसका है तो सब का पेट गरम है ठंदा नहीं है तो सब का पेट है गरम अब गरम पेट में हम ठंदा पानी डाले तो जगड़ा होगा क्या जगड़ा होगा या तो पेट पानी को गरम करेगा, नहीं तो पानी पेट को ठेंडा कर देगा, यही तो होगा, गरम पेट में ठेंडा पानी डाला, या तो पेट पानी को गरम करे या पानी पेट को ठेंडा करे, मान लो पानी ने पेट को ठेंडा कर दिया, थोड़ी गर के लिए सोचो, पानी ने पेट को ठंडा कर दिया, पेटके ठंडा होता ही, हरद railway ठंडा होता है, क्योंकि हरद dep sanनी फिर जुले हों, हरदी के ठंडा होता ही, ठंडा होता है, ठंडा पनाता है, फिर राम नाम सब चो हो लेती है, और आप सब dysda क्यां टेने जानती है थिये ना, जब तक आदमी का शरीर गरम है तब तक उससे लिपट लिपट के रोते हैं ठंडा होते ही दूर से प्रणाम करना शुरू करते हैं और इतना दूर से प्रणाम करते हैं कि फिर हिरानी होने लगती है भी ये सगे लोग है समझ लो ठंडे शरीर की इजब नहीं है और जैसे घर के बाहर आया शरीर ठंडा तो मोहले फरोस वाले एक ही बात बोलते हैं जल्दी लेके जाओ जल्दी करो जल्दी करो अरे भले आदमी चाली साल जिसमें इतना बढ़िया मकान बताने में लगा दिया ठंडा होती ही कहने लगे जल्दी करो जल्दी करो भगाओ निकालो इस मकान से यहां जेगा नहीं इसकी समुझे लो ठेंड शरील की इजफ नहीं है तो ठेंड पानी की नहीं नहीं पिना अब कहीरा ज़ते हूं जब है जब पानी को गर्म करेगा तो पेट में पानी गर्म करने के लिए उर्जा की जरुष पढ़ती है उर्जा रक्त में है गानी को गरम करने पेट पेट में उतराता है अब शरी डी चैनल में ज Soviets और तीफसे नहीं नहीं पीना they of Israel कोगो है काम करना पंद करो जाए यह तसलिए कभी थंदा पानी पीना सोग्या अई थिर आप पूछो गरवे का का पानी पीना है जब मई जून की गर्मी आएगी तब मिटी के घड़े का पानी तब भी नहीं पीना बरफ का पानी कभी नहीं पी अब मैं एक मज़े की बात बताता हूँ मैं पहली बार विदेश प्रवास में कला तो मैं लेका तुप पानी पातो हूं पते हैं था बहुते होते होते हुआ डूंब्स फ्रिचंबी जानते हैं अप्र पर चेह चzemड़ा तो मैं का शरीर आप अलर्ज की रिसुए तो पानी ween दो लोर में कांगा इसी में होता है जिसको हम बढ़ी आत कहते हैं लर्ज इंटस्टाइंग्त पेट में चलता है लर्ज इंटtiस्टाइंग्ती प्र शिर्च तौह है ड़ीज़ों की बड़ी आत बंद हो जयते हैं Lewand बंदो जाई भी तो बल नहीं निकलेगा, मल नहीं निकलेगा तो घंटों घंटों उनको बैठना पड़ेगा, संदास कर तो मैंने देखा यूरोप और अमेरिका के लोग जब जाते हैं न टाइलेट में, तो दो दो घंटे बाहर नहीं आते हैं, अंदर ही बैठे रहे, अब म फिर भी पेठ साथी हो, फिर मैं पूछता हूँ, और क्या करते हैं, करते हैं, गाना गाते हैं, कौन जा गाना गाते हैं, मेरे सपनों की गानी कभी आएगी, वो आती नहीं है, और जब जाना तकलिफ होते हैं, तो दूसरा गाना गाते हैं, एक पर आजा, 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 समस्या पता है क्या है उनको खब्जियत हो जाती है और खब्जियत का कारण क्या बड़ी आजशिकुड का इदम दो गई अम्मल निकलेगा नहीं इसमें से यह समस्या कहां से शुरू हो यह थेंडा पामी पीने तो आप लोग प्योगे फेंडाता ने गाले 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 पुरेगा अधिश्या